हेलो गाइस, मैं रजनी अपने यूट्यूब चैनल Rajani Vlog में आप सभी का वेलकम करती हूं। और देखिए आज मैं आपके सामने बहुत ही लाजवाब रेसिपी लेके आई हूं। तो कहूँ क्या, तो मैं लेके आई हूं Ghevar की रेसिपी। और Ghevar सभी को पसंद आने वाले हैं और ये बहुत ही करारे बनाएंगे। तो बिल्कुल हलवाई स्टाइल में मैं आपको घर पे ही Ghevar बनाना बताऊंगी। तो आप मन चाहो जितना Ghevar आप अपने घर बैठे आप बना सकते हो, और वो भी बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप मेरी वीडियो में अंत तक बने रहें और देखिए वन बाय वन स्टेप मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने ले ली हैं Ghevar बनाने के लिए। नींबू का रस लिया है, घी लिया है और ये मैंने लिया है बेसन एक चम्मच, एक कटोरी मैदा और ये मैंने लिए हैं बर्फ़ के टुकड़े। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बड़ा सा बाउल ले लेना है जिसमें हम अच्छे से फेंट सकें। तो चार पाँच चम्मच मैंने घी की ली है। घी के अंदर मैं डाल दूँगी बर्फ़ के टुकड़े। तो देखिए अब इन बर्फ़ के टुकड़ों को हमें एक बिल्कुल जब तक हमारा एक मक्खन सा तैयार नहीं हो जाए तब तक हमें इनको फेंटते रहना है। और आप खुद ही देख लीजिए कितना अच्छा सा मक्खन बन के रेडी हो गया। इसके अंदर अब थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे और दूध को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हम मैदा ऐड करेंगे और मैदा को हम एक साथ ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके हम मैदा को ऐड करेंगे। तो आप देख लीजिए। और एक बात का इसमें ध्यान रखना है, हमें पानी बिल्कुल चिल्ड लेना है इसका घोल बनाने के लिए। बिल्कुल ठंडा पानी, जितना ठंडा पानी हो सके उतना हमें ठंडा पानी लेना है। बिल्कुल चिल्ड पानी, यानी कि ठंडा का मतलब बिल्कुल चिल्ड पानी लेना है। और जितना हमें ठंडा पानी होगा उतना ही हमारा अच्छा घोल बनकर रेडी होंगे और हमारे Ghevar बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो देखिए इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। और ये देखिए आप देख लीजिए बिल्कुल भी लम्स नहीं बने हैं और हमारा ये बन रहा है। और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हमें घोल बनाना है। एक साथ पानी हमें नहीं डालना है क्योंकि इससे हमारा अच्छा सा घोल तैयार नहीं होता है। और प्लीज़ अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो Subscribe ज़रूर करना, बेल के साथ करना, ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए तो आप सबसे पहले देख सके, आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और देखिए ये बिल्कुल अच्छे से घोल तैयार हो गया। और प्लीज़ आप वीडियो को पूरी देखा करो। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है बेसन। तो जो मैंने एक चम्मच बेसन की ली थी वो बेसन मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो आप देखिए इसको मैंने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दिया है। और आप मेरे हाथ से आपको पता लग रहा होगा कि कितना पतला मतलब इसका घोल तैयार हुआ है। आप खुद देख लीजिए, बिल्कुल पतला घोल रखना है इसका हमें। और अब इसको मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ। बाउल में इसको अलग से। अब इसके अंदर मैं नींबू डाल देती हूँ, जो भी मैंने नींबू निकाल के रखा था। तो आधा चम्मच नींबू का था वो, वो इसके अंदर ऐड कर दूँगी। अब मैंने मिक्स कर दिया है। अब मैं ठंडा पानी ले लिया, ठंडे पानी में मैं इस घोल को रख देती हूँ। तो हमें ठंडे पानी का ही इस्तेमाल करना है। और घोल एक साइड में रख दिया है, तब तक मैं अपना चाशनी तैयार कर लेती हूँ। आप एक बात का ध्यान रखना, हमारा जो घोल है वो बिल्कुल भी मतलब कि ठंडा रहना चाहिए, उसको बिल्कुल गर्म नहीं होने देना चाहिए, उसको बिल्कुल चिल्ड ही रहना है उसको घोल को। और चाशनी बनाने के लिए हमें एक तार की चाशनी बनानी है, इसको गाढ़ी होने तक हमें पकाना है। एक तार की चाशनी हमें बनानी है। मैंने इसके अंदर डाल दी है केसर के धागे। अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, क्योंकि इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं, तो आप इस बात का ध्यान रखना। तो ये देखिए, और चाशनी हमें ज़्यादा मतलब कि गाढ़ी नहीं बनानी है, न ज़्यादा पतली बनानी है, हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो मेरी चाशनी भी बन के रेडी हो गई है और आप एक बार देख लीजिए खुद ही। गैस को मैंने कर दिया है ऑफ और तब तक मैं इसको एक साइड में रख देती हूँ और अपनी दूसरा प्रोसेस तैयार करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं अब इसके अंदर डाल देती हूँ दूध, जिसके मैं बनाऊँगी रबड़ी। तो दूध मेरे को मतलब कि दो ही Ghevar बना बनेंगे। छोटी कटोरी ही मैंने बेसन का, सॉरी मैदा का लिया है, तो उसमें दो ही बनाए। उसके लिए मैंने हाफ मतलब कि 500 ग्राम दूध लिया है, तो उसके लिए वो रबड़ी बहुत रहेगी 500 ग्राम। आप अपने हिसाब से ज़्यादा कर सकते हो, आपको जितनी रबड़ी बनानी है उतनी आप बना सकते हो। जितने आपको घे, Ghevar बनते हैं जिस हिसाब से आप खाना चाहते हो उतना आप बना सकते हो। और रबड़ी हमें 2-3 दिन तक ही हम उस रबड़ी वाले Ghevar को खा सकते हैं। तो आपको जितना खाना उसी के ऊपर अपनी रबड़ी लगाइए, एक्स्ट्रा में मत लगाइए क्योंकि वो फिर ख़राब हो जाते हैं। इसलिए अपना Ghevar को बिना मतलब कि रबड़ी लगाए आप फ्रिज में स्टोर करके काफ़ी दिनों तक भी रख सकते हो, तो उससे उसमें कोई भी ख़राब नहीं होंगे। तो दूध को हमें बिल्कुल गाढ़ा होने तक पकाना है और न बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा करना है और न ही बिल्कुल पतला करना है। हमें रबड़ी आपने देखी होगी उस हिसाब से ही हमें रबड़ी बनानी है। तो देखिए हमारा दूध कम होने लग गया है बिल्कुल ही, और इसमें काफ़ी देर लग जाती है इन प्रोसेस करने में, तो बहुत टाइम लगता है। लेकिन वही बात है ना, घर की तो चीज़ घर की होती है, बाहर की चीज़ें आप अवॉइड कीजिए और अपने घर में ही बनाइए। और बिना किसी मिलावट के हम अपने घर में अच्छा शुद्ध भोजन कर सकते हैं। तो अपना जितना हो सके आप अपनी जितनी भी स्वीट्स हैं, मिठाई अपने घर पे ही बनाइए और बाहर की चीज़ें अवॉइड करने की कोशिश करिए। तो देखिए दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है और थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा होने लग गया है। और इसकी साइडों में जो मलाई है उसको हमें हिलाते हुए बीच की साइड कर देना है। तो देखिए हमारी रबड़ी भी बनके रेडी हो गई है और देखिए बिल्कुल रबड़ी बन गई है और इतना गाढ़ा रखना है रबड़ी, देखो दिखने में कितनी अच्छी लग रही है ना। तो चलिए अब हम बना लेते हैं Ghevar. तो हमारी चाशनी भी तैयार हो गई है, रबड़ी भी तैयार हो गई। अब हम बनाते हैं Ghevar. Ghevar बनाने के लिए हमें हाफ से ज़्यादा हमें मतलब कि ये मेरे पास 1 लीटर का पैकेट था, वो मैंने पूरा बाउल के अंदर डाल दिया है।
तो मैंने ये बोतल ले ली है, आप भी कोई भी बोतल ले सकते हो। तो मेरे पास ये लिमका की बोतल पड़ी थी, अगर आपके पास सॉस की बोतल होती है तो आप सॉस की बोतल में भी ये घोल डाल लेते। तो मैंने सो लिमका की एक बोतल थी, उसके अंदर अपना घोल डाल लिया था, उसके अंदर ऊपर एक छेद कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा करके बिल्कुल सेंटर के अंदर हमें ये घोल डालना है। और एक बात का ध्यान रखना है, तेल हमारा बिल्कुल गर्म होना चाहिए, बिल्कुल हॉट होना चाहिए, ठंडा तेल में बिल्कुल नहीं बनेंगे, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिए। तेल को बिल्कुल ठंडा नहीं होने देना है, बिल्कुल गर्म तेल के अंदर ही हमें ये डालना है और बिल्कुल सेंटर के अंदर, बिल्कुल बीच के अंदर हमें ये घोल डालना है। एक साथ घोल नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके हमें ये घोल डालना है। और देखिए कितनी जाली इसके अंदर ऊपर पड़ी हुई है और कितना अच्छा ये बन रहा है, आप खुद देख रहे होंगे, आपको अच्छे तरीके से दिख रहा होगा। और कितनी अच्छी हमारी जाली बन के रेडी हो गई। और देखो बिल्कुल बना है ना हलवाई स्टाइल में। तो देखिए कितना अच्छा बन गया है। तो ऐसे करके जब तक हमारा Ghevar पूरा रेडी नहीं हो जाता, हमें बिल्कुल सेंटर के अंदर इसका गोल डाल डालते रहना है। तो देखिए बन गया है। तो ऐसे करके मैं सारे, मतलब कि मेरे दो बनेंगे, तीन बनेंगे, जितने बनेंगे मैं ऐसे करके वन बाय वन करके सारे बना लूँगी। तो देखिए तो Ghevar बन गया है हमारा। और थोड़ा सा ध्यान देना, बाहर के साइड जैसे हमारा बहुत वैसा छोटा बर्तन रहता है तो उसके अंदर एकदम से छींटे भी निकल के आते हैं बाहर, तो थोड़ा ध्यान से आप इसके अंदर डालना, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। तो इसको हम बीच में से थोड़ा साइडों में से चक्कू से हम इसको हटा देंगे ताकि ये पूरा साइड छोड़ दे। और देखिए इसको मैं नीचे की साइड दबा देती हूँ ताकि ये पक जाए। और ये देखिए रेडी हो गया है। चिमटे की सहायता से देखो मैंने इसको बाहर निकाल लिया है। अब इसके अंदर मैंने एक प्लेट ले ली, प्लेट के ऊपर एक छोटी प्लेट डाली, प्लेट के ऊपर एक छलनी डाली है ताकि इसका एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो प्लेट के अंदर निकल जाए। अब इसके अंदर मैं दूसरा Ghevar बनाने की तैयारी कर लेती हूँ। तो देखिए दूसरा Ghevar, तो देखिए दूसरा Ghevar अभी मेरा बनके रेडी हो गया है। ऐसे करके आप कितने भी सारे आप घर बैठे अपने Ghevar बना सकते हो। और देखना थोड़ी सी मैदा के अंदर कितने सारे Ghevar हमारे बन जाते हैं। और आप देखिए हमारा ये भी बन के रेडी हो गया है। तो आप ये सारी छोटी-छोटी चीज़ें हम अपने घर में बना के और पूरा एंजॉय ले सकते हैं और बिल्कुल शुद्ध खा सकते हैं। तो देखिए रेडी हो गया है।
और इसके अंदर भी देखो कितने अच्छे से जाली पड़ चुकी है अंदर की साइड, आप खुद ही देख लीजिए। तो रेडी है हमारा ये भी। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे दो Ghevar बन के रेडी हो चुके हैं और आप देखिए कितने अच्छे से बन गए हैं, आप देख रहे हो ना। अब इसके ऊपर मैं जो चाशनी बनाई है वो डाल देती हूँ और मैंने एक अलग से एक प्लेट ले ली थी, उसके अंदर डाल दी हूँ। तो जो चाशनी होगी वो प्लेट के अंदर ही डल जाएगी। और देखिए जितनी आपको मीठा जितना आपको मीठा पसंद है उतना आप डाल सकते हो। अब इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ रबड़ी। तो रबड़ी को मैंने अच्छे से सेट कर दी हूँ और देखिए कितना अच्छा सा बन गया है हमारा Ghevar, आप खुद ही देखिए। अब इसके ऊपर आप dry fruits डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। तो मैं डाल दी इसके ऊपर केसर के कुछ धागे। तो आपके पास जो भी आपको पसंद है आप वो डाल सकते हो। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ चेरी, इसको अच्छा और लुक देने के लिए। आप इसके ऊपर dry fruits भी डाल सकते हो, पिस्ता वगैरह डाल सकते हो, काजू बादाम जो भी आपको अच्छा लगे वो डाल सकते हो। लेकिन मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चेरी, क्योंकि मुझे अच्छा लगा कि मैं चेरी ही डालूँ। तो I hope आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।